GANDHI जी की गिरफ्तारी और पूरे देश में दमन चक्र का दौर, यह असहयोग आंदोलन की समाप्ति का कारण बना। साथ ही कुछ ऐसे नरमपंथी कांग्रेसी नेताओं का विचार था कि दोनों पक्षों के बीच में समझौता हो और उस समझौते के तहत कुछ बात बनेगी तो आगे बढ़ेंगे। इसका प्रयास, इस प्रयास का असर यह हुआ कि GANDHI और उस समय के वाइसरॉय लॉर्ड इरविन के बीच GANDHI इरविन समझौता 1932 में हुआ। इस समझौते के तहत जहाँ अंग्रेजी शासन ने अपने कदम, कुछ कदम पीछे खींचे, वहीं GANDHI ने भी अपने कुछ कदम पीछे खींचे। उदाहरण के लिए GANDHI ने कह दिया कि हम उतनी जोर जबरदस्ती आप पर नहीं करेंगे कि पुलिस कार्रवाई पर आप कोई उचित कार्रवाई करें। साथ ही उन्होंने यह भी सहमति दे दी कि वे गोल मेज कॉन्फ्रेंस में भारत का प्रतिनिधित्व भेजा जाएगा। अंग्रेजों ने भी ऐसी कई मांगें स्वीकार की। उदाहरण के लिए जेल भेजे गए लोगों को छोड़ दिया जाएगा, उनके खिलाफ कोई केस नहीं होगा, नमक कानून तोड़ने वालों के खिलाफ केस नहीं होगा, आदि आदि आदि। तो GANDHI इरविन समझौते के तहत ये सब नेता जेल से बाहर आए और बहुत आलोचनाओं के बीच गोल मेज कॉन्फ्रेंस लंदन में हुई। तीन गोल मेज कॉन्फ्रेंस हुई एक के बाद एक, जिसमें GANDHI दूसरे में भाग लिए एकमात्र प्रतिनिधि के नाते। लेकिन ये तीनों गोल मेज जो कॉन्फ्रेंस है वह असफल हुई। जैसा मैंने कहा कि इस समझौते को लेकर पूरे भारत में बहुत विरोध था। एक तो विरोध स्वाभाविक था, इसलिए था कि आपने GANDHI से विरोध था कि आपने समझौता क्यों किया, खासकर तब जब अंग्रेजों ने भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दे दी और वादा खिलाफी की 1928 में ऐसा करके। तो हम कैसे माने कि अंग्रेज इस बार भी जेल से निकले हुए जिन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लिया है उन्हें किसी तरह की सजा नहीं देंगे? तो इसको लेकर देश में काफ़ी विरोध हुआ, लेकिन GANDHI जी अपनी बात पर अड़े रहे और उन्होंने देश का प्रतिनिधित्व किया। दूसरे गोल मेज राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस लंदन में, तीसरे में कई पार्टियों के, कई दलों के करीब 50 से ज़्यादा प्रतिनिधियों ने भाग लिया। लेकिन इन तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस का, तीनों गोल मेज सम्मेलन का कोई अच्छा परिणाम नहीं निकला। उल्टा कुछ ऐसी मांगें स्वीकार कर ली गईं जो मुस्लिमों के लिए, मुस्लिम लीग के लिए, आ, एक, आ, एक अच्छी थी। और इसमें निश्चित रूप से हिंदू और मुस्लिम के बीच को डिवाइड को बढ़ाने का प्रयास था।
खैर, ये तो 1932-30 की घटना, 32-33 की घटना है और उसी दौरान 1935 में अंग्रेजी शासन ने 1935 एक्ट 1935 का अधिनियम पारित किया, जो एक अपने तरीके से एक ऐतिहासिक अधिनियम इसलिए था क्योंकि यह बिल्कुल नए रूप में इंग्लिश शासन और भारत के बीच के संबंधों को परिभाषित करता था। आपको बता दें यहाँ कि यही वह कानून है 1935 का कानून, जिसके काफ़ी कुछ हिस्से को हमारे संविधान में आज लिया गया है। यानी उसमें तो बहुत सी चीज़ें ऐसी थी जो हमको स्वीकार्य थी। उदाहरण के लिए संसद की घोषणा थी, लेकिन यह तय था कि जो इंग्लिश का संसद है, इंग्लैंड लंदन में जो संसद है, वह सर्वोच्च माना जाएगा। इसमें द्वैत शासन की भावना मानी गई, यानी ड्यूअल गवर्नमेंट, एक केंद्र में शासन होगा और राज्यों के अपनी सरकारें होंगी। साथ ही इसमें प्रांतीय व्यवस्था को, यानी प्रांतों में जो सरकारें हैं उन्हें स्वायत्त शासन की अनुमति दी गई, स्वयं के द्वारा शासन चलाने की अनुमति दी गई, जिसमें न्यूनतम हस्तक्षेप होने का वादा किया गया। लेकिन इसमें एक प्रावधान और था, अभिरक्षण का। अभिरक्षण का मतलब यह है कि जरूरत पड़ने पर गवर्नर, गवर्नर जनरल आदि इस प्रांतीय शासनों के द्वारा बनाए गए किसी कार्य को रद्द कर सकते थे। तो इसका परिणाम यह था कि प्रांतीय सरकारों का जो स्वतंत्र अस्तित्व था वह एक तरीके से नहीं के बराबर था। और अंतिम बात जो इसमें थी वह थी कि संघीय प्रावधान रखा गया था, यानी जो देश है वह एक संघ के रूप में कार्य करेगा। राज्यों के मिलने से जो राष्ट्र बनता है उसे संघ कहते हैं। तो एक संघीय शासन प्रणाली के रूप में कार्य करेगा। इस 1935 के कानून के तहत देश में चुनाव हुए। कई जगह शुरू में कांग्रेस ने इसका विरोध किया, लेकिन अंत में कुछ बातों को लेकर ये समझौता हुआ कि चुनाव में भाग लिया जाए और इस प्रकार कांग्रेस ने चुनाव में भाग लिया। अन्य दलों की तरह मुस्लिम लीग आदि अन्य दलों ने भी भाग लिया और सात प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी। बंगाल और पंजाब में गैर कांग्रेसी सरकार बनी। याद रखिए, पंजाब और बंगाल में गैर सरकार, गैर कांग्रेस सरकार बनी और एक राज्य ऐसा था जहां पर संयुक्त सरकार बनी, यानी कई दल मिलके सरकार बनाए। ये एक तरीके से एक बड़ी अच्छी बात थी कि पहली बात कि चुनाव हुए, आधुनिक तरीके से चुनाव हुए और भारतीयों ने चुनाव की महत्ता को समझा। दूसरा कि सरकारें बनी और कांग्रेस को अपना बहुमत साबित करने में बहुत सरलता हुई। उसका यह वर्चस्व सिद्ध हो गया कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के जो इस काल में पूरे कांग्रेस का वर्चस्व बना हुआ है। लेकिन इसकी बुराई ये थी कि मुस्लिम लीग ने हर जगह कांग्रेस शासन का विरोध किया और इस मुस्लिम लीग के सतत विरोध के कारण कांग्रेस सरकारों को सरकार चलाना मुश्किल हो रहा था। एक तरीके से मुस्लिम लीग के सदस्य जो विधान जो वहाँ की सभाओं में चुने गए थे, वह बाधक का काम कर रहे थे, वह राह का रोड़ा बन रहे थे और यही तो अंग्रेज़ चाहते थे। उन्नीस सौ उनचालीस में जब द्वितीय विश्व युद्ध की घोषणा हुई और उस द्वितीय विश्व युद्ध के उन्नीस सौ उनचालीस के द्वितीय विश्व युद्ध की घोषणा में ब्रिटिश एम्पायर के हिस्से के नाते भारत भी अंग्रेज़ों की तरफ़ से उसको युद्ध में डाल दिया गया, तब तुरंत इन कांग्रेस सरकारों ने उसका विरोध किया, क्योंकि बिना उनकी जानकारी, बिना उनकी सहमति के भारत को द्वितीय विश्व युद्ध के की लड़ाई में झोंक दिया गया था, जिसका उन्होंने विरोध किया और इस विरोध की एवज में उन्होंने इस्तीफा दिया। तो इस प्रकार 1935 के कानून के तहत हुए चुनाव के परिणति चुने गए सरकारों का इस्तीफा इस रूप में हुई उन्नीस सौ उनचालीस में। मात्र डेढ़ वर्ष या दो वर्ष ये शासन चला और बड़ी मुश्किलों में चला। और इस प्रकार क्षेत्रीय शासन, जो स्वायत्त शासन की जो बात थी, वो समाप्त हो गई और चुने हुए प्रतिनिधि अपने पदों से हट गए। ये इस घोषणा को मुस्लिम लीग ने मुक्ति दिवस के रूप में मनाया। मुक्ति दिवस के रूप में मनाया। मुस्लिम लीग ने एक खुशी ज़ाहिर की कि चलो अब हमको कांग्रेस शासन से, कांग्रेस सरकार से मुक्ति मिली है। और इस प्रकार बड़ा स्पष्ट लगने लगा था कि मुस्लिम लीग और कांग्रेस दो अलग-अलग राहों पर चल रहे हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ उनचालीस में विश्व युद्ध की घोषणा जब इंग्लैंड ने की तो भारतीय प्रांतीय सरकारों में जो कांग्रेस का मंत्रिमंडल था, उसने इस्तीफा तो दिया। इस विरोध में कि विश्व युद्ध में भारत की, भारत को झोंका जा रहा है और जिसके लिए किसी तरह की अनुमति या बातचीत नहीं की गई। लेकिन इतना करने के बावजूद भी कांग्रेस जो है वो अंग्रेज़ों का हित चाहती थी, उनका अहित नहीं चाहती थी। यानी उसका विश्वास था कि अंग्रेज़ ब्रिटेन जो विश्व युद्ध की लड़ाई में है, उसके जो उद्देश्य हैं वो सही हैं, तो उन्हें युद्ध में किसी तरीके से मदद की जाए। और इस परिप्रेक्ष्य में पूना में कांग्रेस ने दो घोषणाएँ की, दो प्रस्ताव रखे मदद को बढ़ाने के लिए। पहला प्रस्ताव था कि अंग्रेज़ सरकार ये घोषणा करे कि विश्व युद्ध के बाद भारत को स्वराज मिल जाएगा, और दूसरा कि एक अंतरिम सरकार बनाई जाएगी जिसमें सभी दलों के लोग होंगे और जब तक भारतीय संविधान नहीं बनता तब तक यह अंतरिम सरकार कार्य करेगी। तो कांग्रेस ने अंग्रेज़ों से यह प्रस्ताव पर स्वीकृति मांगी, लेकिन जैसा संभावना थी ब्रिटिश सरकार ने इस पर किसी तरह का किसी तरह की प्रतिक्रिया नहीं की और उल्टा बदलती स्थितियों में उनकी अपनी सोच, उनकी अपनी कार्यशैली भी बदल गई। इसी दौरान इंग्लैंड के चुनाव में विंस्टन चर्चिल प्रधानमंत्री बने, जो बिल्कुल दूसरे तरीके से कार्यशैली में विश्वास करते थे, और वाइसरॉय जो भारत के थे उन्होंने एक घोषणा की जिसे अगस्त घोषणा कहते हैं। इस अगस्त घोषणा में कई तरह के प्रस्ताव थे। पहला कि हम एक परामर्शदात्री समिति बनाएँगे, वाइसरॉय की एक समिति होगी जिसमें कांग्रेस के सदस्य शामिल रहेंगे। साथ ही वाइसरॉय की कार्य समिति में भी कांग्रेस के सदस्य शामिल रहेंगे। औपनिवेशिक स्वराज की घोषणा की गई, यानी उनका कहना था कि हम स्वराज तो नहीं पर औपनिवेशिक स्वराज देंगे, यानी ब्रिटिश एम्पायर के, ब्रिटिश साम्राज्य के अंतर्गत रहते हुए भारतीय शासन स्वतंत्रता पूर्वक चलेगा। और इसके लिए संविधान निर्मात्री समिति भी बनाई जाएगी जिसमें विभिन्न दलों के लोग रहेंगे। अंतिम बात जो उन्होंने इस प्रस्ताव में, अगस्त के प्रस्ताव में ब्रिटिश सरकार की वाइसरॉय ने की, वह थी कि अल्पसंख्यकों के हितों का ध्यान ये सब करते हुए जरूर रखा जाएगा। आप समझ सकते हैं ये अल्पसंख्यक का अर्थ, इनका इशारा किस ओर था? मुस्लिम वर्ग की ओर था, ताकि वे निराश न हों।
ये जो प्रस्ताव रखे गए वाइस रॉय के द्वारा, ये प्रस्ताव कांग्रेस को स्वीकार नहीं हुए। स्वाभाविक है, क्योंकि कांग्रेस ने तो स्वराज की अपेक्षा की थी, पूर्ण स्वराज की अपेक्षा की थी, और यहाँ अंग्रेज़ हमारे बहुत पुराने अनुरोध, जब कभी हम 30 साल पहले जो हमने किया था औपनिवेशिक स्वराज, उसकी बात कर रहे थे। निश्चित रूप से यह कांग्रेस को बात जमी नहीं और उसने इसे खारिज कर दिया और 15 अगस्त को उसने व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन की घोषणा की। व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन अर्थात सभी लोग व्यक्तिगत रूप से सविनय अवज्ञा करेंगे और इसके लिए सबसे पहला जो सत्याग्रही था वो विनोबा भावे को चुना गया और वहाँ से विनोबा भावे भी राष्ट्रीय आंदोलन की राजनीति में सामने दिखाई देने लगे। इस आंदोलन को, इस सत्याग्रह को अंग्रेज़ों ने वैसे ही कुचला जैसे पूर्व में था। खासकर उनकी समस्याएँ तो अभी थी ही, विश्व युद्ध में ऑलरेडी अपने को उन्होंने झोंक दिया था और यहाँ इस समस्याओं को बढ़ते देख उन्होंने वही दमन का दामन पकड़ा और करीब पच्चीस हजार भारतीयों को बंदी बनाकर जेल में रख दिया। साथ ही एक जो दूसरी घटना हो रही थी, जापान का बढ़ता वर्चस्व। जापान ने उसी समय 1941 में अमेरिका पर हमला कर दिया था। साथ ही जापान की जो फोर्सेस थी, जो फौज थी, उसने मित्र राष्ट्रों के फौज को पराजित करते हुए बर्मा की सीमा तक आ गए और इस कारण जो मित्र राष्ट्र थे वे बड़े घबरा गए। उन्हें आ, उन्हें असमंजस में डाल दिया था इन लोगों ने। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जो स्वयं इतने समय से एक वर्ष से करीब गायब थे, जर्मनी में प्रकट हो गए। इन सबको देखते हुए ब्रिटिश सरकार ने अपना पैंतरा बदला और एक तरीके से दोस्ती का हाथ बढ़ाने का प्रयास किया। उस पर अन्य राष्ट्रों का दबाव भी था कि अब समय आ गया है जब भारत को विश्व युद्ध के मामले में पूरी तरह विश्वास में लिया जाए। तो इस प्रकार इस मुद्दे को ध्यान में रखते हुए इन कारणों से अंग्रेजों ने सर स्टैफर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में एक सदस्यीय मंडल भारत भेजा। स्टैफर्ड क्रिप्स जो 23 मार्च को भारत आए और उन्होंने घोषणा की। लेकिन इसके जो तीन कारण थे, व्यक्ति जैसा सत्याग्रह एक कारण था, व्यक्तिगत सत्याग्रह जो हुआ, मित्र राष्ट्रों का दबाव भी था, और तीसरा जैसा मैंने बताया कि विश्व युद्ध में बदलती हुई स्थितियाँ जिसमें जापान और उसके जो मित्र राष्ट्र, उसके जो दोस्त थे, वे लोग अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस की फौज पर हावी हो रहे थे। इसलिए क्रिप्स मिशन जो आया उसने एक आठ बिंदु के प्रस्ताव सामने रखे।
प्रस्ताव क्या थे? पहला, हम औपनिवेशिक स्वराज देंगे, यानी बात वही थी जो पहले उन्होंने की थी। दूसरा, हम नई संविधान सभा का गठन करेंगे, उस संविधान सभा में सभी दल के लोग होंगे, देशी रियासतों को भी उसमें शामिल किया जाएगा, लेकिन वे इसके लिए विवश नहीं हैं। देशी रियासतों के लिए यह जरूरी नहीं है कि वे उस संविधान को मानें, अपने तरीके से उनके लिए स्वतंत्र होने की एक गुंजाइश दी गई थी। साथ ही संविधान को स्वीकृत करने का बंधन भी नहीं था। तो ये चार बिंदु और इसके अलावा पांचवा बिंदु था कि संविधान की जो बातें थीं उसको लेकर युद्ध में रक्षा आदि का उत्तरदायित्व जो है वह हम जरूर पूरा करेंगे। कांग्रेस का अनुरोध था, या एक तरीके से कांग्रेस की अपेक्षा थी कि अंग्रेज लोग यदि भारतीयों को विश्व युद्ध में झोंकते हैं तो यह उनका दायित्व है कि भारत की सीमाओं की रक्षा वह करे, जापान और अन्य राष्ट्रों के चंगुल में भारत न पड़ जाए। तो इस बात का वादा क्रिप्स ने किया। इसके अलावा क्रिप्स ने यह भी कहा कि शासन के साथ सहयोग करने की गुंजाइश रहेगी। हम ये अपेक्षा करते हैं कि भारत सरकार, कि भारत की जनता, कि भारत के विभिन्न दल, कि भारत की जो, जो नेतृत्व है वह हमें राष्ट्रमंडल में, वह हमें यूएनओ में और अन्य चीज़ों में हमें मदद करेगा। ये तो बातें हुई क्रिप्स मिशन की जो आठ प्रस्ताव थे। आपको पहले ही बिंदु से समझ जाना चाहिए कि यह क्रिप्स के प्रस्ताव भी उसी तरीके से भारत ने खारिज किए होंगे, कांग्रेस ने खारिज किए होंगे, जिस तरीके से उसने पूर्व के प्रस्ताव किए थे। कारण वही बात कि औपनिवेशिक स्वराज, पूर्ण स्वराज के बदले औपनिवेशिक स्वराज की बात करने हमारे लिए संभव नहीं थी। युद्ध के दिनों में एक तरीके से कांग्रेस ने सोचा कि ये तो एक समर्थन लेने की चाल है। युद्ध जो चल रहा है उस दौरान कांग्रेस भी दुविधा में थी, अंग्रेज सरकार भी दुविधा में थी, लेकिन एक तरीके से क्रिप्स मिशन के प्रस्ताव को थोड़ा ऐसा बनाया गया जिससे कांग्रेस थोड़ा उसमें लोभ में आ जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और कांग्रेस ने क्रिप्स मिशन को एक झटके में खारिज कर दिया। यहाँ तक कि महात्मा गांधी ने इसे यह भी कह दिया कि यह तो एक पोस्ट डेटेड चेक है, एक ऐसा चेक है बैंक के जो आगे की तारीख का दिया हुआ है और साथ ही ऐसे बैंक का चेक दिया है जो किसी भी समय अब बंद होने वाला है। बहुत बड़ी बात थी गांधी के द्वारा अंग्रेजी सत्ता के लिए ऐसी बात कहना। तो पोस्ट डेटेड चेक और ये सब बातें करके गांधी ने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया कि हम पूर्ण स्वराज के अलावा किसी अन्य तरह की मांग को स्वीकार नहीं करेंगे।
संविधान, प्रांतों के संविधान के अधिकार और अन्य बातें भी जो थीं, वो किसी को जमी नहीं। देशी रियासतें, वे भी नाराज़ थीं। कांग्रेस तो नाराज़ थी ही। मुस्लिम लीग ने भी क्रिप्स मिशन को इसलिए खारिज किया क्योंकि उसमें पाकिस्तान की स्पष्ट घोषणा नहीं की गई थी। तो ये घोषणा ना होने से लीग नाराज़ थी। कांग्रेस तो अपने कारणों से नाराज़ थी ही। हिंदू महासभा का कहना था कि अंग्रेज़ों के द्वारा संविधान सभा में ये स्वतंत्रता देना कि रियासतें या अन्य प्रांत स्वतंत्र हो सकते हैं, ये हिंदू महासभा के गले नहीं उतरी। कुल मिला के परिणाम कि क्रिप्स मिशन पूरी तरह खारिज और अब अगले अभियान की तैयारी और सोच शुरू हुई। सभी दलों के द्वारा खारिज करने के बाद कांग्रेस ने पुनर्विचार किया और आगे के कार्यक्रम के बारे में उसने बर्मा में अपना अधिवेशन किया, बर्मा की घटनाओं के बाद भी किया और अंत में 6-7 अगस्त को उसने बंबई में कांग्रेस सेशन में कुछ चर्चाएँ की। ये इसलिए अभी आवश्यक था क्योंकि यदि कांग्रेस और भारतीय दल शांत रहते, खामोश रहते तो इसका अर्थ ये लगाया जाता कि कांग्रेस निष्क्रिय है, आंदोलन भी निष्क्रिय हो चला है और अंग्रेज़ सरकार भारतीयों पर हावी होती। इसलिए कांग्रेस ने तय किया कि गांधी जी के नेतृत्व में अगली कार्रवाई की जाए और गांधी, महात्मा गांधी ने अपनी पत्रिका हरिजन में आंदोलन की घोषणा की और उस आंदोलन को नाम दिया भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन के साथ एक और नारा जुड़ा था, वह था करो या मरो। इसके पीछे ये उद्देश्य था कि हम लोग तन मन धन से पूरी तरह अहिंसात्मक रहते हुए असहयोग करें, जेल जाने के लिए और सभी तरह की सजा पाने के लिए तैयार रहें। ब्रिटिश दमन के खिलाफ किसी भी तरह का दुर्व्यवहार भी ना करें और साथ ही नमक तोड़ने का जो हमारा जो कार्यक्रम चला है उसे बनाए रखें। भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा 8 अगस्त को हुई और 8 अगस्त को बंबई के मैदान से यह आंदोलन शुरू हुआ। जैसा कि अपेक्षित था, रातों रात हजारों लोग बंदी बना दिए गए और कांग्रेस के इस आंदोलन के सभी नेता, जिसमें गांधी भी थे, उन सबको गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया। यानी जितना ज़्यादा कुचला जा सकता था, अंग्रेज सरकार ने पूरा, अब पूरी अपनी ताकत झोंक दी इस आंदोलन को कुचलने में। दूसरी ओर वे लोग विश्व युद्ध में भी व्यस्त थे, लेकिन उन्होंने सुनिश्चित किया कि यह आंदोलन कुचल दिया जाए।
GANDHI ने जो अपने उद्देश्य रखे थे उस उद्देश्यों में रहने के बावजूद, यानी अहिंसक रहे, असहयोग किया और नमक तोड़ो का प्रस्ताव भी शांतिपूर्वक चला और उसके अलावा किसी तरह का दुर्व्यवहार नहीं किया, इस सब के बावजूद अंग्रेजों के दमन के कारण यह आंदोलन बहुत कम समय के लिए चल पाया और एक तरीके से आंदोलन समाप्त। इस, इस कुचलने की प्रवृत्ति के कारण आंदोलन समाप्त हुआ। यह आंदोलन लेकिन परिणाम में अपेक्षा से ज्यादा बड़ा निकला, इस दृष्टि से कि पूरे भारत के हर कोने में यह आंदोलन फैला, इसका प्रचार प्रसार हुआ और भारत छोड़ो आंदोलन एक तरीके से एक प्रतीक बन गया हमारी स्वतंत्रता की मांग को लेकर। अंग्रेजों ने इस आंदोलन को कुचलने की जितनी कोशिश की, इसके परिणाम उतने ही भारतीयों के पक्ष में रहे और अंत में स्थिति ऐसी आई कि अंग्रेजों को विवश होना पड़ा कि कुछ अपने निर्णय अब ऐसे लें जो भारतीयों के गले उतरे। और अंग्रेज सरकार ने फिर नए मिशंस, नए दलों को भेजकर नई तरीके से जानने की कोशिश की कि भारत चाहता क्या है। आंदोलन तो समाप्त हुआ, कुचल दिया गया, लेकिन एक बहुत बड़ा जनमत जो तैयार हुआ था, जैसा मैंने बताया, भारत में ही नहीं विश्व जनमत अब भारत के पक्ष में आ गया। इंग्लैंड के मित्र राष्ट्र भी अब इस बात की तरफदारी करने लगे कि समय आ गया है जब भारत के साथ कुछ अंतिम कार्रवाई की जाए, अंतिम निर्णय लिया जाए। विंस्टन चर्चिल के बाद फरवरी 1947 में क्लीमेंट एटली, जो उस समय के प्रधानमंत्री थे, उन्होंने घोषणा की और यह घोषणा स्वयं में एक बहुत बड़ी घोषणा थी जिसमें उन्होंने स्पष्ट कह दिया कि जून 48 तक भारत स्वतंत्र हो जाएगा, चाहे जिस रूप में हो, लेकिन हमारी अंतिम तिथि, हमारा अंतिम महीना जून 48 तक है। तो भारतीयों को अब तदनुसार आगे की कार्रवाई करनी है, चाहे वो सस्ता सत्ता हस्तांतरण की हो, चाहे कोई और बात हो। भारत के उस समय के वाइसरॉय लॉर्ड माउंटबेटन, जो इसी विशेष उद्देश्य से भेजे गए थे, उन्होंने भी यहाँ के विभिन्न दलों से बैठक करके यहाँ के दलों की मांगों को समझने की कोशिश की और शिमला में एक बैठक की जिसमें मुस्लिम लीग और कांग्रेस के सदस्यों से उनके विचार जाने। माउंटबेटन इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि वर्तमान परिस्थिति में यह संभव नहीं है कि मुस्लिम लीग जो अपनी बात पर अड़ी है, वह एक राष्ट्र के फॉर्मूले पर सहमत हो जाए। यानी स्थितियाँ ऐसी बन पड़ी हैं कि मुस्लिम लीग को एक अन्य राष्ट्र का प्रस्ताव देना ही पड़ेगा। एक दो राष्ट्रों की थ्योरी यहाँ पर बड़ी स्पष्ट रूप से सामने आई। और इस प्रकार माउंटबेटन की इस समझ को उन्होंने अंग्रेज़ सरकार को दे दिया और उस बात के मद्देनजर रख के भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 पारित किया गया। ब्रिटिश पार्लियामेंट में पारित हुआ और उसकी घोषणा की कर दी गई। इस प्रस्ताव में क्या बिंदु थे? बड़े अहम बिंदु थे जिसको लेकर अंततः भारत स्वतंत्र हुआ। पहला बिंदु कि भारत और पाकिस्तान दो अलग अलग राष्ट्र बनेंगे, दो राष्ट्र का फार्मूला माना जाएगा। दूसरा, दोनों की अपनी अपनी अलग संविधान सभा होगी। तीसरा, इन दोनों राष्ट्रों को राष्ट्रमंडल का सदस्य बनना होगा। राष्ट्रमंडल उन देशों का गुट है जो किसी न किसी समय ब्रिटिश एम्पायर के तहत उसके एम्पायर का एक हिस्सा थे, उसके साम्राज्य का एक हिस्सा थे। तो अंग्रेज़ चाहते थे कि भारत और पाकिस्तान दोनों इसके सदस्य बने रहें ताकि अंग्रेज़ों के साथ जो संबंध हैं वह जारी रहें, भले नए रूप में। इसकी दूसरी बात थी कि जो भारत के लिए जो मंत्री का पद था अंग्रेज़ी शासन में, वह पद हटा दिया जाएगा, जिसे सचिव बोलते थे, तो वह पद हटा दिया जाएगा। ब्रिटिश शक्तियाँ जो थीं, ब्रिटिश सरकार में जो निहित थी भारत के संबंध में, वे भी कम कर दी जाएँगी, हटा दी जाएँगी और अंतरिम शासन चलाने के लिए 1935 का जो संविधान था, जो एक्ट था, वह लागू कर दिया जाएगा। यानी जो अंतरिम सरकार बनेगी, वह सरकार जो तब तक कार्य करेगी जब तक कि भारत का स्वयं का अपना संविधान ना बन जाए, वह सरकार 1935 के कानून के तहत कार्य करेगी। यह भी उस प्रस्ताव में, उस प्रपोजल में, उस अधिनियम में डाल दिया गया। संघीय शासन की बात की गई संधियाँ समाप्त कर दी गई, यानी भारत के मद्देनज़र अंग्रेज़ सरकार ने या भारतीयों ने विभिन्न देशों से, विभिन्न दूसरों से जो संधियाँ की हैं, वह इस अधिनियम के तहत उस तारीख से समाप्त मानी जाएँगी जिस तारीख से ब्रिटेन भारत को सत्ता हस्तांतरित करता है। और अंतिम बिंदु था कि दोनों देशों में, भारत और पाकिस्तान दोनों देशों में गवर्नर जनरल की व्यवस्था की जाएगी। यानी दोनों देशों में एक एक गवर्नर जनरल एक तरीके से अंग्रेज़ों के प्रतिनिधि के रूप में बने रहेंगे, भले ही उनकी शक्तियाँ बहुत सीमित रहेंगी। यह उन्नीस सौ सैंतालीस का अधिनियम अंतिम पड़ाव है इस अध्याय का, जो हमने शुरू किया था स्वतंत्रता आंदोलन की शुरुआत, इसका उदय कैसे हुआ और इसका विकास कैसे हुआ। जून 48 का जो टारगेट दिया गया था, जो लक्ष्य दिया गया था, वह भारतीय दलों ने उसमें कोई विलंब ना करते हुए ऐसे तरीके से आगे बढ़े कि अंततः 15 अगस्त सैंतालीस को ही अंग्रेज़ों ने भारत छोड़ दिया और 15 अगस्त की रात भारत 14 अगस्त की रात, यानी 15 अगस्त के आने के समय भारत को स्वतंत्र घोषित करके पंडित जवाहरलाल नेहरू ने तिरंगा झंडा लहराकर भारत के नए भारत के आगमन की, एक स्वतंत्र भारत के आगमन की घोषणा की। इस प्रकार यह अध्याय यहीं समाप्त होता है।